कबर ए संभल से जहां ब्रश्टा चार पर जीरो टॉलरेंस की नीती के बावजूद भी सुबे में शिकायते कम होने का नाम ही नहीं ले रही है जिहां आज क्राइम ब्रांच में तैनात इंस्पेक्टर को एंटी करप्शन टीम ने 40,000 की रिश्वत लेते गिरफतार किया है और ओपी इंस्पेक्टर एक विवेशना में नाम निकालने के लिए रिश्वत ले रहा था इस घटना के बाद पूरी पुलिस महकमे में हड कम मच गया है यहां आपको यह बता दे कि इंस्पेक्टर सहदेव सिंग वर्तमान में क्राइम ब्रांच में तैनात है आज एंटी करप्शन टीम ने उनको 40,000 की रिश्वत लेते रंगे हातों गिरफतार किया स्पे संबल यमुना प्रसाद ने बताये कि क्राइम ब्रांच संबल में इंस्पेक्टर सहदेव सिंग एक मामले में बादी मुनेश से बहजो इथाना शेतर में मर्डर के अभियुक का नाम निकालने के नाम पर रिश्वत की डिमांड कर रहे थे जिस पर आज अंटी करप्शन मुरादाबाद की टीम ने आरोपी इंस्पेक्टर सहदेव सिंग को 40,000 की घूस लेते रंगे हातों गिरफतार कर लिया फिलाल गिरफतार इंस्पेक्टर के किलाफ मुकदमा दर्श कर जेल भेजे जाने के कारवाई की जारी है वही रिपोर्ट त्यार कर अब आगे की भी भागे कारवाई की जाएगी मैंने का सर कोई लेड़ लेड़ो उसके बाद फिर वोले कि भी खर्चा होगा खर्चा होगा तो मैंने का सर फिर चाली सार और दू कर फिर मैंने बात करी मुरादवा जाकर इसे बात की आपने एक एक एको है एंटी करसं की टीम है तो उनसे बात करी तो नहीं ना थिक है तब फिर मैंने एक अप्रिकेशन लिक्र दिया तब मतलब जोगा अनल भलाया मुझे मुझे मांगा जा रहा ना प्रकुछ मांगने लगेंगे मेरा भी काम करें ना करें वो अलग हुआ तो फिर मतलब अब अब इनको कहां लेकर आएं जेड़े लेकर आएं अब आगे का मुझे नहीं पता है क्या हुआ पराजबाद ब्रस्टाचार निवान संगेका निकाई में शिरी मुनेश कुमार निवासी अतराशी ने शिकायत किया था कि वह मुकदमा पराज संख्या 779 बटे 2018 धारा 302 एक सो भीस भी आई पीसी थाना बैजोई में पंजी कर दुआ था उसका उसकी पहरवी कर रहा है जिसकी विवेचना यहां निरिक शक्षी सैदेव सिंग जो की क्राइम रांच संभल में हैं वो कर रहे हैं उसके बदले जो द पर चालिस जा रुपए की मांग की जा रही है उसके पहले भी वो एक लाख रुपए ले चुके हैं इसी दिना पर हम लोगों ने गया है कि शिकायत लेकर और उसकी तरम जाच कराई पाया गया कि इस जो है अच्छी नहीं है और फिर आज जारा बारा दो जारुनिस को पु एंटी कर्फशन जिस तरह से कलर नोट देती है क्या वो नोट भी पकड़े रहे हैं यहाँ वो सब नोट भी इनके पास से चलिस जार रुपार पर इसके अगवाई में कारदवाई होई है यह निरिक शेप अब जिन वर्जार जनपर संभल में आद दिनान के ज्यारा को एं जो 379 सी बटे 18 मुकदमा था जिसमें 302, 122B और 34 IPCA का था और इसमें जो वादी है मुनेस उससे यह पैसे ले रहे थे कुछ अब्युक्तों को निकालने के लिए और उसमें कारवाई करने के लिए इसमें इनको आज पकड़ा गया है रंगे हातों अब इसमें मुकदमा लि बाच प्राज गराना और एंड जोती गार्ण व्ल्ट गार्ण व्ल्ट गार्ण सेंट्री एर पाने के लिए बाल इकन को व्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और शुच्राइब करें है नयवार अब्लेवाद